हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? तो आज मेरे पास जो है वो एप्पल का MacBook Pro है 13 इंच का, जो 2015 का है। लेकिन क्या है कि इसके अंदर जो आया हुआ है पहले से वो 120 ट्वेंटी जी बी आया हुआ है, जो बहुत कम स्टोरेज है अभी के लिए, क्योंकि इसका ऑपरेटिंग सिस्टम और जो सॉफ्टवेयर है वो सारा मिलके जो है वो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट जो है वो यूज़ कर लेते हैं। तो कुछ भी एडिटिंग अगर मुझे करना है तो वो नहीं हो पाता था इसके अंदर। तो इसके लिए मैंने जो है ये सैमसंग का 970 ईवो प्लस जो है मैंने बाय किया है, जो 500 सौ जी बी का है, जो मुझे इसको और इसकी स्पीड जो है 3500 एम बी पी एस की स्पीड है, जो काफ़ी अच्छा स्पीड इसका है। और मैंने ये सैमसंग का इसलिए सेलेक्ट किया है क्योंकि पहले जब मैंने इसको ओपन करके देखा अपने MacBook Pro को तो इसमें सैमसंग का ही दिया हुआ था। अब इसके लिए मेरे को अपग्रेड करने के लिए क्या क्या चीज़ चाहिए, मेरे पास ये Hard Disk पड़ी है, ये चाहिए मेरे को, ताकि मैं इसके अंदर जो है बैकअप ले पाऊँ। उसके बाद मेरे को Pendrive चाहिए जिसके अंदर जो है मैं ऑपरेटिंग सिस्टम का bootable जो है बना पाऊँ इसके अंदर, ताकि मैं उसको इंस्टॉल कर पाऊँ अच्छे से। उसके बाद जो है ये सिक्सटीन जी बी की जो है मेरे पास Pendrive है, आप इससे ज़्यादा की लेना, सिक्सटीन जी बी से कम नहीं लेना, क्योंकि ट्वेल्व जी बी का इसका ऑपरेटिंग सिस्टम ही है। उसके बाद ये मेरे पास जो है स्क्रू ड्राइवर है, जिससे मैं खोल के एस एस डी को यहाँ से चेंज करूँगा। और एक कनेक्टर आता है, वो कनेक्टर भी आपको लेना ज़रूरी है। कनेक्टर आप नहीं लेंगे क्योंकि ये इसका स्लॉट, उसका स्लॉट सोलह पिन का एक कनेक्टर आता है, वो भी आपको लेना है। आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा कनेक्टर आपको लेना है। तो ये तो हो गई। अब इसको क्या करते हैं कि सबसे पहले हमें जो है इसका बैकअप लेना पड़ेगा। तो बैकअप लेने के लिए यहाँ पे टाइम मशीन में जाएंगे, यहाँ से हम बैकअप ले लेंगे, या एस एस डी को पहले लगा देंगे। उसके बाद जो है आपका यहाँ पे शो होने लगेगा कि आपका ये है। यहाँ से आपका जो पूरा है उसको बैकअप आप ले लेंगे। इस बैकअप होने में थोड़ा टाइम लेता है, इतनी आसानी से अगर आप समझेंगे कि बहुत जल्दी हो जाए तो नहीं होगा, क्योंकि इसमें टाइम लगता है। आपका जितना भी डाटा है, जो चीज़ है, सब चीज़ का बैकअप लेके ये आपको दे देगा। मेरा जो है थ्री टू फोर जी बी का मेरे का हु, मेरा हुआ था बैकअप का, तो मेरे को टाइम लग गया था, ट्वेंटी मिनट के करीब लग गया था। तो ये बैकअप लेना आपको बहुत ज़रूरी है, ताकि जब भी आप डालें तो जो भी सारे सॉफ्टवेयर हैं, जो चीज़ें आपने डाल रखी है एज it is, सारा कुछ आपका सेम आ जाएगा। ऐसा विंडोज़ में कभी नहीं होता, लेकिन इसमें ये चीज़ फ़ायदा है। तो ये देखिए यहाँ पे बैकअप ये हो रहा है, बैकअप होने में अपना टाइम ले रहा है। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, और कोई भी चीज़ें हैं तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो ये देखिए हमारा यहाँ पे बैकअप हो गया है और यहाँ पे आ गया है कि योर बैकअप इज़ कंप्लीट, ये यहाँ पे चीज़ें आ गई है। तो हम यहाँ से अपना Hard Disk को अब, अब निकाल लेंगे और दूसरा जो है bootable बनाने के लिए जो है तैयारी करेंगे। तो उसके लिए हम Pendrive पहले लगा लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे डालना है डाउनलोड मैक ओ एस। यहाँ पे डालने के बाद जो लेटेस्ट वाला रहेगा वो जाके यहाँ से आप इस फाइल को डाउनलोड कर लेंगे। अगर यहाँ पे आपको जल्दी में नहीं समझ आ रहा है तो ऊपर मैंने आई बटन में लिंक दे रखा है, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं कि bootable आपको कैसे बनाए। तो मैंने शॉर्ट में यहाँ पे दिखा रखा है, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाती, इसके लिए मैंने जो है ये चीज़ शॉर्ट में बना रखा है, ताकि आप जो आई बटन में जाके ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएगा। उसके बाद अब जो है हमें जो है सबसे पहले जो है इसको ऑफ कर देना है और ऑफ करने के बाद जो है इसको जो है पहले जो है सबसे पहले इसका जो SSD है वो उसको हमें चेंज करना है। ये देखिए ये है कनेक्टर, ये 16 पिन का कनेक्टर होता है, तो ये ज़रूरी है, ये आपको लेना ही पड़ेगा। और ये स्क्रू ड्राइव जो है ये तो चाहिए चाहिए। और ये हमारे पास रहा बैकअप वाला जो हमने अभी बैकअप बनाया था। तो पावर को हटा के पहले पावर को भी आपको क्या करना है कि फुल चार्ज कर लेना है। ऐसा नहीं कि आप 20% में करके करने लगे, नहीं करना, आप फुल चार्ज कर लेना, उसके बाद ही ये प्रोसेस करना। तो मैं पहले जो है इसका सारे स्क्रू जल्दी जल्दी खोल लेता हूँ। ओपन करने के बाद जो है फिर इसमें SSD को इंस्टॉल करता हूँ, जो नई वाली है, और पुरानी वाली को हम निकाल लेते हैं। तो इतना प्रोसेस तो आपको समझ में आ गया कि ये चीज़ें हैं। अब अब क्या करना है कि ये देखिए मैं धीरे धीरे स्क्रू सारे खोल लेता हूँ। और ये ध्यान रखिएगा कि इसमें ना दो स्क्रू का साइज़ अलग है, आपके MacBook Pro या MacBook Air में कुछ और रहेगा। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखना कि जो स्क्रू जहाँ से निकालना वहीं लगाना, तभी सही फिट बैठेगा। ऐसा नहीं कि आप कहीं और से निकालें और कहीं और से लगा लें। मैं इस लैपटॉप को लेके जो है एप्पल के स्टोर में गया था और वहाँ जाके मैंने बोला कि ऐसे मुझे चेंज करवाना है, तो वहाँ पे पता है मेरे को क्या बोला गया, वहाँ पे बोला गया कि अगर आपको 500 GB करना है तो 25,000 के अप्रोक्स लगेगा, जो बहुत काफ़ी ज़्यादा होता है पैसा। इतना पैसा क्यों लगाएं। और ये जो मैंने अभी ख़रीदा है SSD, ये 3000 का ख़रीदा है, मेरे को डिस्काउंट में मिल गया था और ये मेरे को 3000 का पड़ा है, जो 500 GB है, जो बहुत काफ़ी अच्छा है। Nvme SSD है तो ज़्यादा अच्छा है, स्पीड अच्छी आएगी और पहले से स्पीड अच्छी आनी ही चाहिए। तो ये देखिए मैंने खोला है। सबसे पहले हम इसका बैटरी का कनेक्शन जो है वो निकाल देते हैं, बहुत ज़रूरी है क्योंकि कुछ भी शॉर्ट सर्किट नहीं होना चाहिए। तो ये मैंने जो है बैटरी का कनेक्शन मैं निकाल दिया है और ये अब जो है इसको वो ये जो इसका जो है अर्थिंग करना आपको ज़रूरी है। अर्थिंग करने के बाद ही आप जो है इसको निकालें। जो ये है पहले वाला जो है उसको निकालने के लिए, SSD को निकालने के लिए आपको अर्थिंग करना ज़रूरी है। तो ये देखिए ये नए वाला SSD निकाल के मैं यहाँ पिन को निकाल लगा देता हूँ। ये थोड़ा टाइट होता है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल आसानी से चला जाता है, थोड़ा हार्ड जाता है। तो ये मैं ग्राउंड करके जो है ये मैंने निकाल लिया है, पुरानी वाली जो है उसको निकाल ली है और ये नई वाली जो है मैं इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर देता हूँ। और इंस्टॉल करने के बाद इसमें जो है स्क्रू को लगा देता हूँ। बहुत हार्ड लग रहा था जब मैं लगा रहा था, इतना आसानी से नहीं लग पा रहा था, थोड़ा टाइम लग रहा था इस चीज़ को करने के अंदर। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना कि ये चीज़ जो है अच्छे से आप लगाना। और ये लगने के बाद जो है आपको पावर को दोबारा से कनेक्ट कर देना है और इसको जो इसका ढक्कन है इसको लगा के आप स्क्रू पहले ना लगाएं, पहले ढक्कन लगा के और जो है इंस्टॉल करके सारा कुछ करके चेक कर लें। अगर सारा कुछ बढ़िया चल रहा है तो ठीक है, अगर नहीं चल पा रहा है तो पुरानी वाली जो स्टोरेज है वो आप सीधा लगा दें और नए वाला को हटा दें, नहीं करें, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, बाकी ऐसा तो होता नहीं है। अब यहाँ पे जो है सबसे पहले हम यहाँ पे अपना Pendrive लगाएंगे, जो bootable Pendrive हमने बनाई थी वो इसके अंदर हम इंसर्ट करेंगे और जो दूसरा यूएसबी पोर्ट होगा उसके अंदर हम जो है ये बैकअप वाला जो Hard Disk है हमारे पास SSD है, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे ताकि पहले सॉफ्टवेयर चला जाए, उसके बाद जो है इसका बैकअप का भी जो है वो हो जाए। दोनों चीज़ के लिए हम दोनों चीज़ यहाँ पे लगा देंगे। ये जैसे लगाने के बाद आपको क्या करना है कि ये जैसे लगाएं तब दो बटन को प्रेस करना है, जिसकी वजह से जो है ये bootable जो है बनने के लिए रेडी होगा। तो यहाँ पावर और जो ये ऑप्शन वाला बटन है, ऑल्ट ऑप्शन आप जो भी कहें, ये दोनों को प्रेस करके रखेंगे। प्रेस करने के बाद क्या होगा कि आपको ना कुछ ऐसा लोगो सिंबल दिखने लगेगा जो ये Pendrive से उन्होंने ले लिया है, लेके बता रहा है कि ये चीज़ें। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। ये टाइम लगने के बाद thirty, twenty two thirty minute इसमें लग ही जाता है। अगर आप सोचेंगे कि बहुत आसानी से हो जाए तो ऐसा नहीं होता। तो ये चीज़ का आप ध्यान रखना कि ये चीज़ जो है इसमें टाइम लगता है। अब ये चीज़ें जो हैं करने के बाद यहाँ पे ना तीन चार ऑप्शन यहाँ पे आ जाते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि अपने Hard Disk को फॉर्मेट करना है। तो ये लास्ट वाला जो ऑप्शन है हमें ये सेलेक्ट करके पहले अपनी जो Hard Disk है जो नई वाली हमने लगाई है वो देखिए यहाँ पे शो होने लग गए, N V M B S D S S D और ये पाँच सौ जी बी यहाँ पे आ रहा है। तो इसको पहले हमें फॉर्मेट करना है। तो फॉर्मेट करने के लिए यहाँ पे हम ऑपरेटिंग सिस्टम जो भी होगा हम उसको डाल देंगे। आप कुछ भी नेम लिख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि ये चीज़ें एज इट इज़, और बाकी नीचे की जो चीज़ें एज इट इज़ ऐसे रहने देना है। और यहाँ पे इरेज का जैसे आप करेंगे तो ये सारा कुछ करके जो फॉर्मेट हो जाएगा और सारा कुछ जो है आपको सही करके ये चीज़ दिखने लगेगा। ये देखिए जीरो पूरा जो है आ रहा है। यहाँ पे आप इंस्टॉल पे जाएंगे और Pendrive पे जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको पहले इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इंस्टॉल का कर लिया है, यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। जो चीज़ पूछेगा उसको जस्ट जस्ट नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। अब ये जो जैसे विंडोज़ आप डालते हैं सेम एज इट इज़ ये भी है, ऐसे ही डालते हैं। लेकिन इसमें एक फ़ायदा मेरे को अच्छा लगा कि यहाँ पे जो है ये देखिए यहाँ पे आ रहा है, कहाँ पे आपको इंस्टॉल करना है, यहाँ पे आ गया। एज इट इज़ विंडोज़ जैसा है, कुछ नया नहीं है। तो ये मैंने यहाँ पे डाल दिया है कि हमें हमारे पास जो ये है N V M B S S D, इसके अंदर हमें जो है ये डाटा को, ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है इसको डालना है। तो यहाँ पे ये चीज़ें आ गई। एज इट इज़ विंडोज़ में जैसे होता है वैसा सेम है, कुछ नया ऐसा नहीं है। इसके बाद ये जो बहुत लंबा टाइम लेता है, कम से कम थर्टी टू फोर्टी मिनट ले लेता है इस चीज़ को वो करने के लिए कि इसके अंदर जो ऑपरेटिंग सिस्टम डल रहा है। विंडोज़ में तो बहुत जल्दी हो जाता है, लेकिन यहाँ पे जो है टाइम कुछ ज़्यादा लगता है, प्रोसेस होने में कुछ ज़्यादा टाइम लगता है। तो इस चीज़ का आप थोड़ा पेशेंस रखें, ऐसा नहीं कि ये चीज़ कर ले। अब यहाँ पे देखिए आ गया है कि सिलेक्ट करने का, नेक्स्ट करेंगे अपना कंट्री वंट्री सेलेक्ट करने के बाद, इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। ये सब चीज़ को आप कुछ नहीं करना। यहाँ पे आप अपना वाईफाई का पासवर्ड डालेंगे, जो वाईफाई आपने कनेक्ट कर रखा है। अगर वाईफाई आपके पास नहीं है तो सीधा आप जो आपके मोबाइल है वहाँ से डाटा आप यहाँ पे देंगे, ऑन करेंगे हॉटस्पॉट, यहाँ से जो है आप इसको वाईफाई देंगे ताकि जो है ये पहले सेंस कर पाए, आपका लॉगिन करेगा और आप ये लॉगिन करने के बाद ही आपको ये सारा प्रोसेस जो है ये आगे बढ़ेगा। तो यहाँ पे ये आ रहा है कि माइग्रेशन करना है, मतलब आपका जो पहले का डाटा वो सारा करना है, बैकअप आपको डालना है। तो ये देखिए टाइम मशीन में आपने जो बैकअप करा था वो चीज़ को अगर आप डालना चाहते हैं तो बताइए, तो हम करेंगे यस। यहाँ पे पहले से मैंने जो है अपना Hard Disk जो है वो लगा रखा है। तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे शो होने लगेगा जो भी मैंने लगा रखा है। ये देखिए बैकअप का आ गया। तो बैकअप करने के बाद यहाँ पे हम जैसे बैकअप करेंगे और यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो जो भी बैकअप हमने पहले से ले रखा था वो सारा बैकअप जो है यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे सारी चीज़ें आ जाएंगी, क्या क्या चीज़ का आपको बैकअप करना है। तो मैं सबको सेलेक्ट कर, कर दिया हूँ ताकि मेरे को जो भी चीज़, सारी सेटिंग, जो भी एप्लीकेशन, जो चीज़ है वो एज it is मुझे सब चाहिए। कुछ भी ऐसा चीज़ है जो नहीं चाहिए, पहले वाला सारा कुछ मुझे एज it is चाहिए, इसलिए मैंने सब चीज़ को सेलेक्ट, सेलेक्ट कर दिया है। सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे सारा कुछ आगे इतना डाटा है आपका, और यहाँ पे सेट पासवर्ड जो है यहाँ पे आप नया वाला डाल देंगे। पुराना वाला भी अगर यूज़ करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले जो है आपको जो है पासवर्ड पहले वाला डालना पड़ेगा, लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ लॉगिन करने के बाद जो है यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो है ये बैकअप हो रहा है। बैकअप होने में टाइम ज़्यादा नहीं लगता, अगर आपके पास SSD है तो थोड़ा जल्दी हो जाता है, अगर, अ, Hard Disk है नॉर्मल वाली तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो ये चीज़ का जो है आप थोड़ा पेशेंस रखें, ऐसा नहीं कि बीच में आप निकाल देंगे, ऐसा मत करना कभी भी, नहीं तो आपका पूरा बेकार हो जाएगा मामला। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखना कि बीच में कभी भी कोई चीज़ को निकल नहीं निकालना, कुछ भी नहीं करना। तो ये बैकअप भी हमारा हो गया है, माइग्रेशन हो गया है। अब सीधा जो है वो रिस्टार्ट होगा। रिस्टार्ट होने के बाद सारा कुछ ओके एज it is जो हमें चाहिए था, जो पहले हम यूज़ कर रहे थे वो सारा एज it is हमारे पास सेम आ जाएगा। और एक जो नई चीज़ आएगी वो आएगी कि हमारी Hard Disk जो है वो पाँच सौ जी बी की हो गई है। तो ये देखिए मैं लॉगिन करके जो है यहाँ पे चेक करता हूँ कि यहाँ पे जो है लॉगिन करने में थोड़ा टाइम लेगा, पहले स्टार्टिंग जो है इसकी वजह से थोड़ा टाइम लेता है। ये जैसे स्टार्ट हो जाएगा, स्टार्ट होने के बाद जो है हम इसके अंदर जो है जाएंगे, यहाँ पे अबाउट में पहले देखेंगे कि कितना इसका स्टोरेज है। तो ये देखिए हम जो है यहाँ पे अपना अबाउट में आते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि स्टोरेज जो है हमारा बढ़ा है, कितना हो गया है, क्योंकि पाँच सौ जी बी का हमने चेंज करा है। तो ये देखिए यहाँ पे शो हो रहा है कि पाँच सौ जी बी का जो हमारा स्टोरेज है वो चेंज हो गया है और जो है सब कुछ ओके है, कोई ऐसा चीज़ नहीं है। जो हमारे सॉफ्टवेयर थे वो सारी चीज़ें जो है वो भी आ गए हैं एज it is जो पुराने के अंदर था, क्योंकि लॉगिन के अंदर ही मेरे को समझ में आ गया। अब जो अब देखिए स्पीड की बात करें तो यहाँ पे देखिए कि इसका जो राइट स्पीड है वो 541 है।
और रीड स्पीड जो है 530 है। तो इन दोनों का जो यहाँ पे आपको पता चल गया कि 500 के अप्रोक्स आ रहा है। अब जो है जब हमने ये चीज़ इंस्टॉल नया जो SSD लगाया है उसके बाद हमारे पास स्पीड बढ़ी कि नहीं बढ़ी, तो ये देखिए यहाँ पे सीधा डबल हो गया है, ठीक है, 1000 हो गया है, ठीक है। तो 1000 के करीब इसका जो है स्पीड आ गया है और रीड स्पीड देखिए 1200 के करीब आ गया। तो असली बात है बढ़ गया है। तो ये मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा कि ये चीज़ें जो हैं बढ़ गई है और कोई ज़्यादा प्राइस नहीं लगा, 3000 के करीब मेरे को लगा है ये चीज़ हो गया। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई इंक्वायरी हो तो नीचे ज़रूर कमेंट करें। Thank you.